आप सारे एलाइंस जो 322 B2 में आते हैं उनके गतार धता यही हैं तो अन्वेशन से जुड़ने का के पीछे क्या कार? आप सभी को नमस्ते अन्वेशन से जुड़ने का एक मात्र उद्देश जो है हमारा वो है PR हमारा मेन उद्देश रहता है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में पहुंचे और हमारा ब्रांडिंग जो लाइंस का है एक सब्ध है वहां पे वहां पे वेर देर इस तो ईसी को आगे बढ़ाते के हम हमने आपसे एक जुडआउ जो आपसे किया है हम चाहते कि ज़्याद से जयदान से चाहते हो सकेricoस को अगे बांडिंग हो सकेड़ने बांनी, अक हम आरि यह हमारी प्रांडिंग होradas nao को बहुत अच्छा लग रहा है कि लाइंस डिस्ट्रिक्ट हमारे साथ जुडावा है and we are very happy to be you on DICE और उसके साथ में सबसे अच्छी बात ये है कि Amit साब ने पूरा एक शो औरेडी बुक कर दिया है, प्री बुक वो औरेडी हमारे मेंबर उसके लिए रहेगा, कि हमारे डिस्ट्रिक तीन हजार मेंबर हैं तो हमने इस से वादा किया कि जिस दिन भी ये लॉंच होगी पिक्चर तो उसका पहला सो हम लोग अपने ठेटर पे दिखवाएंगे अपने मेंबरों के लिए कमाल रहे, कमाल रहे तो आपको कैसा लग रहा है कि अब बेंगॉल से भी हिंदी मुवीज बन रही है और इस मुवी से आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है और आपकी विसेज तो प्लीज अन लोगों को चाहिए ही पहले बाद तो ये है कि बेंगॉल कभी भी पीछे रहा नहीं है आज मैंने बेंगॉल को आगे बढ़ाया है as a best Bengal Mrs. India Bunny मैं मेरा आगे का भी बहुत ही बड़ा एक प्लाटफ़ाप है जिसमें मैं बेंगॉल को ही लेकर जाओंगी जो की काफी बात में इसके बाले में लाँच होगा बात में इसको रिवील भी करूँगी मैं की एक ऐसे स्टेट से और अब क्योंकि इसमें इंडियन मुवीज भी बन रही है तो मुझे लगता है कि बेंगॉल फ्लॉरिष था और इस प्लाटफ़ॉम में भी और जादा फ्लॉरिष करेगा और जब सर है तो मेरे को तो कुछ बोलना ही नहीं है मैं एक मेरा हर चीज में जैसे हम बोलते है कि गुरू का भी बहुत बड़ा हाथ होता है तो मैं बताना चाहूँगी कि यह जो यहां पे अनुराक सर खड़े है जो बहुत बड़े कोर्योग्राफर है मैं उनकी सिष्च रही हूँ तो मेरा जाओ मिसिस इंडिया में टैलें ट्राउंड था तो मैंने अपना टैलेंट दिखाया था वो सब इनी की देने और आगे भी मैं यह करती रहूंगी और जो यहां के डिरेक अब आपकोस जब यह रिलीज होगी तो मैं पूरे प्रडक्शन के साथ देखने जाओंगी इसको अब आप डिरेक्टर साथ हैं आपको कौन क्या डिरेक्ट करेगा खुदी बताईए क्या बताना चाहते हैं यह जो तीम के साथ मैंने काम किया है यह मुझे लगता है यह मुझे लगता है मैंने ड्रीम team है इससे पहले हुपी मैंने काफी साथ film पनाहि है वो भी मैंत नृ मुझे पहले बार सब फीड हो रहा है के मतलब यह तीम उजणगा तो तो यही मुझे उमीड है कि बड़े बड़े काम करने हैं और भी आगे नेक्स्ट फिल्म की प्लानिक करनी है इस फिल्म के बाद तो और I am very happy मुझे बहुत satisfaction मिला मुझे बड़े के साथ काम करके और बड़े काम की अधर देखे यह तो मेरा प्लान है इसको रिलीस करने का बाई अप्रिल्म कोई सिच्वेशन कैसा रहता है इसकी उपर डिपेंड करने है क्या यह OTT प्लाइफ़म में तो मेरा second option तो ही OTT के लिए but first of all मैं चाहूंगा इसको हाल में रिलीस करेंगा but I have to see the situation अगर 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 सिच्वेशन है ठीक रहा थीक रहा cinema hall में occupancy अगर 100% रही उसवग तो we will go for hall otherwise we will go for a OTT platform Hindi National OTT platform Sir यह जो animation जो movie है जो आपने बनाए Sir यह विच ताइप इसका अगर अगर आप समझो animation का मतलब होता है research it's a Hindi word of a research आप एक पेड़ पौधर के ऊपर research करने जाते हो एक जगा किसी जंगल में जाते हो और वहां पर जाकर incident होती है कि दोस्त लोग गया होपर research करने के रिए और फिर सब गायब होने लगते हैं murders होते हैं तो आप ट्रिलर में वही देखो के फिर आपको तो फिल समझ में आगा कि मतलब इस अ suspense, thriller, murder mystery subject इस अनी comedy sense on this movie sir? comedy में तो हमारा एक्टर राजकुमर कनोजिया जी he's a very nice comedian काफी सारे film में उनने किया है और वो जोनी लिवर के बहुत close friend तो उन्होंने इसमें काम के थोड़ा बहुत comedy dialogues वगेरा है but it's not a straight forward comedy film it's a thriller, suspense, murder mystery थोड़ा बहुत comedy का इसमें आपको फिल मिलेगा थोड़ा बहुत but it's a खास मकसद क्या है इस फिल्म का? खास मकसद है आप लोगको इटन करने का इटन करने का मतलब में उद्देश वही है कि how you get entertained by कि आजकल जितने भी फिल्म आप अगर OTT में देखेंगे या फिल्म देखेंगे वह सारे मतलब thriller, murder mystery, horror, suspense ऐसा ही subject बन रही है तो हम लोगों ने सुता है कि why not that? कि उसी को हम लोग आगे बढ़ा है उसी को लेके यह हम लोगा दोग में रिस्क मही है कि इसकर फिल्म बनाव रिस्क नहीं है देखें जब हम लोगो उसवक्त कुछ में था इसवक्त हम लोगो उसवक्त किया था ज्ञाडखन में जाके तो वहाँ पर ऐससा कुछ बेनी था वो तो अभी हो रहा है कि तो आपने दो बाप बताई एक्शिली अन्वेशन का मतलब रिसर्च को मुझे लगा कि आपने अन्वेशन को लिया है सिंगिंग में इसलिए अन्वेशन बता है यह तो मतलब को इंसिडेंट आप बोल सकते हों अन्रेशा को लिया है तो पर को अन्वेशन को लिया है तो आपने इसलिए गया कि सर्प कमेड़ी चाहते और दूसरी बात आपने बताई कि मोवी ज़ाडकन में हम लोगोंने शूठ की है तो यह आप नहीं बताते तो अच्छा रहता क्योंकि जब मैं लोकेशन पे गया तो I was completely completely surprised कि इंडिया में भी ऐसा लोकेशन है वो भी बंगाल के इतना पास में और जो लुक है और मैं तो गाने से जुड़ा वा था तो मैं गाने के लोकेशन के बारे में बात कर रहा हूं तो गाने के जो लोकेशन है वो देखके आपको कहीं कोई एंगल से भी नहीं लगेगा कि इंडिया में शूट हुआ है दिल से एकदम और हैट्स आफ कि नए लोगों को चांस जब मिल रहा है तो ये मूवी के बादना विजय जी बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जो होपफुल हो ज प्रहुत है तो जाते हैं कि मौगा मिलेगा कि नहीं मिलेगा और ये महा शरक्ती प्रडक्शन्स की चौथी ये वैंचर है चौथा प्रौजेक्ट है इसके पहले तीन बेंगॉली मुवी इस थे और ये पहला हिंदी प्रोजेक्ट है तो विजे जी ऐसा आपको क्या लगा कि हिंदी नूवी बनानी चाहिए और कैसा लगा आपको पूरा एक्सपिरियेंस कैसा रहा इस नूवी के साथ दन्यवाद आप सब को नमश्कार करता हूं और मंच पर आज हमारे लैंस क्लब के दिस्टिक गवर्नर अभी जी बैठे हैं मैं में से इंडिया उर्वाज जी बैठी है इन लोग का सब्सक्राइब करता है और आप लोगों से खाती हो रहा हूं कि यह बात में दिमाग में थी मंगला फिल्ब में मैंने चेस्टा की है कि जो में करेक्टर छोड़के जो भी दूसरे आपरे जो करेक्टर आर्टिस्ट है उनमें अगर कुछ नए चेरे अच्छे र और इस फिल्म में भी जब इसमाई साब से बात कर रहे थे कास्टिंग के हिसाब से तब इतने बड़ी हां कलाकार है और तो आप फिल्म देखेंगे तो आपको के सामने आ जाएगे आज अर्मान है रोपसा जी है जो छे दोस्त जो बहे हैं घुमने के लिए सारे के सारे एक से अच्छे कलाकार है सवाल अज सेलिबरिटी को लेकर फिल्म बनाने के लिए एक तो अतना लंबा चोड़ा खर्च करिए उस पर वह इंवेस्टमेंट करके और आज की कोई शर में ऐसे ही फिल्म की विज्ञें से हाई रिस्की है और उसके बाद उस इंवेस्टमेंट के ब जो किये वे काम थे और वड़ी आर्टिस्ट है तो हम लोग ने यहीं रिसाइट किया कि अपने को इनको लेकर ही बनाना है अब सवाल है कि कुछ फेस्वेल्यू कुछ कमर्शियल के साथ से अपनों को रखनी है तब यह जो बंबै के आर्टिस्ट है अपने मुस्ताब खान जी है कि राजकुमार करूजिया है एजया सिंग जी है जो रगलर आता है फिल्मों में तो उनको एजय करेक्टर आर्टिस्ट चनुपन साथ मिले लिए कि फिल्म मिल दूल के कुछ साथ किया है लेकिन हमारी एक टीम जो बनी है और जो आज इसमाईल साब ने कहा है एकड़ सारी पूरी आर्टिस्टों की टीम है डिरेक्टरेट टीम है हमारे प्रोडक्शन में सारी टीम पूरी बड़ी लाजबाव रही है और भी है एंज्वाइड एलॉट हम लोग सुटिंग के टाइम में असा कभी भी नहीं लगा कि कोई बढ़न है या कोई है हम लोग आपस मे जूटते जूटते और एंज्वाइड करते हुए इस बेंचर को कम्प्रीट किया उसके बाद में पोस्ट प्रोडक्शन में भी इसमाईल साब है और हमारी दूसरी जो डिरेक्टर टीम के आदमी है वो पूरी खटनी कर रहे हैं कोई चीज़ दिल्ली में अच्छी हो रही ह थीम कंसेप्ट बतलाई है माडर मिश्टी पर है और इनका आर्ट आप लोग देखेंगे तो पसंद आएगा गाना दो लाइन आपको सुनाई थे हमारे मिजुद डिरेक्टर तो सारी चीज़ों को मिला जुला कर जज्जमेंट आप लोग का है हम लोग ने प्रियास किया है एक सवाल है कि लुगी का बजट के है सर एक ये वही बात होगी आज हम लोग किसी लड़की को उसकी उमर पूछे एक प्रोडूशर को एक प्रोडूशर को अगर लागत की बात पूछे ना तो मेरे ख्याल से दोनों में हम लोग आद जोड देते हैं कि इसको प्लीज अगर मैं एक इशारा दे देता हूं हम लोग सारे कालाकार जिनको पेइमेंट सबको मिला है and we all are satisfied with the payment sir मैं आप से बूलना चाहता हूं sir kolkata में हिंदी मुवी और क्या kolkata में क्या इसका कोई शूट हुआ है यह सब कुछ धाकन कई हुआ है यह पूरी हमारी पूरी यूनिट लगातार वहां जितने दिनों का सेजूल था बलकि उस्तेयों भी दो दिन जाबाई वहीं रहकर हम लोगने कंप्रीट की हमारे स्क्रिप्ट में क्याकटा बेस हम लोगने रखा ही नहीं कि पूरी यूनिट व भी कंप्रीट की है जो हमारे फिल्म की कहानी जो कंसेट उस कंसेट के लिए वहां पर हम लोगों जो जैनल चीए थे बहुत बढ़िया जो मिले नहीं भी पर बतलाई आपको सामने आए जाए तो सारी चीजिए जीए मिल रहे थी और हम लोग सब मिलके वहीं पर कंप्रीट क करने भी चेस्टा किये यह मूवी किते दिनों में पुड़ा कंप्रीट हुआ है किते दिन शुक्त कर लिए करीब हम लोग को 17 दिन में हम लोग कंप्रीट कर लिए 23 दिन का सिजूल था यह इसमाई साब का अपना इनकी एफोर्ड थी इनकी एफिशेंसी थी हम इसको अमेशा इनकी प्रेज करते हैं इनोंने बहुत जल्दी उस चीज को और हमारे सारे आटिस्स बड़े कॉपरेटिव थे रात को एक एक बेर काम हुआ है तो किसी ना नहीं का रहे है किस तरह से काम करवाते हो यह इक डियेटर के उबर डिपेंड करता है कि आप कैसे कितने फास्ट काम करते हो किस तरह से कॉदिनेशन की बात है कि सारा पोस्ट प्रोडक्शन का जो काम है मैक्सिमम काम सारा ही का सारा काम बॉम्बे में हुआ है सभी से लेके सारी सभी कुछ है तो क्वालिटी बहुत अच्छी मिलने वाली है आप लोग ट्रेलर देखें कि आप वह ऐंहों को मैं हो मूवी मैं हुम मूवी कर रहा है कैपिन अर्मान ये फैंस पीछे पढ़ गयते है ए ला एक्छे सारा पर आपोडिए है थान्क ये आ्नकुत आपनो पोइब घ्रligen जैसे कि अनुराग जी ने अभी कहा मुझे कि, नहीं ऐसा कुछ नहीं, अभी मैं एक प्रोजेक्ट करना था देली में, तो उसी के शुटिंग के दौरान थोड़ा हो गया, that's it. जैसे कि मैं बताओं, मैं तो शुट करने नहीं, मैं तो मुझे ऐसा लगा कि मैं ट्लिप पे गया था, विकेशन पे गया था, उससे पहले मैं कहना चाहूंगा कि, this two people sitting right over here, ये लोग, इन लोगों के बारे में कितनी भी तारीफ करूंगा, इसली तारीफ नहीं करूंगा कि इ तो कभी ऐसा मुझे लगा ही नहीं कि मैं शूड कर रहा हूं, खाते-पीते, गुमते-डहलते, आजा मान चल शॉट लेते हैं, ऐसे करते हैं, वैसे करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, तो मुरूबर कभी ऐसा था ही नहीं कि मैं अक्टर हूं, ये प्रोड्यूसर हैं, हम विए लोग ऐसे थे कि we all were working like a family और तभी शायर आपको वो सहरी चीजे दिखेंगी स्क्रीन पर बाद में भी दिखेंगी और सबका effort है, team work है कोई चीज ऐसे ही कभी नहीं पूरा होता है always it's a team work सबका बहुत महनत रहा है सबने अपना 100% से भी जादा दिया है दिन रात मिलके सब लोगो ने काम किया that's it Thank you Captain नाम के लगाने का मदब आपको पता था कि आप पैदा हुए हो तो picture के hero बनने के लिए Actually मुझे इतना नहीं पता था इतना मेरे mom dad को पता तो इसके पीछे कि आपके अर्मार का जो लॉजिक है मैं आप सभी को बताता हूँ मेरे डाइड इंडियन एरफोर्स में थे तो इंड वेरी से वी जाइड वेरी से वी जाइड लेकिन बच्पन से ही कीडा काड गया था कि कलाकार बना है कलाके छेतर में आगे बढ़ना है तो डाइड ने मेरा नाम रखा कि चल बेटा ठीक है तू एरफोर्स में जाएगा कैप्टन तो वैसे भी कैप्टन का मतलब यह होता है जो सबसे टॉप पे रहता है इंड वेरी सेम वे मेरे चाचो ने मेरा नाम रखा क्योंकि उनकी कुछ ऐसे अर्मान थे जो पूरे नहीं हो पाए थे क्या बात ऐसा हुआ आप एरफोर्स में नहीं गए वहाँ अगर कैप्टन बन जाते तो फिर नाम होता कैप्टन कैप्टन अर्मान रुपसा जी आपको एक्ट करके क्योंकि शूट पूरा बहार में था and you being a female और बहार में आपको कैसा फील हुआ सेट में कैसा था स्टार कास से कितना experience कैसा रावे सीखी hi good evening everyone बहुत अच्छा experience था सब कोई बहुत supporting थे Ismail sir, Vijay sir, Arman सब कोई सारा cast चारवी और भी जो भी cast है हमारे सब कोई बहुत supporting थे ऐसे बिलकुल भी कुछ female या अलग से uncomfortable कभी भी feel नहीं हुआ बहुत ही अच्छा experience था बहुत enjoy कर किये बहुत अच्छे से काम भी किये आपके साथ दाने का शूट था तो overall बहुत अच्छा experience था चलिए तो हम सभी excited है और Dr. Ekta Bagariya from Himawan Beauty Thank you for excited to see the trailer वैसा ही है उससे अच्छा है expectation से जादा अच्छा है कि का मैं कैसा है आप लोग प्लीज share करें क्योंकि Rahul भाई को मैंने देखा है थोड़ा act करते वे sorry Gargi ji को तो जादा नहीं देखा मगर जब सामने picture आईगी तब पता चलेगा तो प्लीज शेर करें कुछ moments ऐसा Good evening all बहुत ही अच्छा लागा ट्रेलर expectation से जादा ही अच्छा लागा और thanks to Vijay ji and Ismail sir कि उन दोनों ने इतना अच्छा काम किया और हम जैसे new color car को चांग रिया तो बहुत ही अच्छा लागा यह और आके देखिए movie तो जरूर आप लोग देखेंगे तब acting के बाड़ में ही पता जलेगा त्रेलर देखे मुझे तो बहुत ही अच्छा फिली हुआ है thank you all राउन भाई मैं एक कोई dialogue सुने इन से मजा आएगा न movie का कोई dialogue सुने मजा आएगा अरे यार कोई मुझे बताने की तकलीफ करेगा की आखिर आखिर हम जा कहारे यार इतना टेंशन क्यों ले रहा है भाई surprise है ने देना यार तुझे तो पता या surprise वे रहा है मेरी भटती है हस क्या रहा है बोल आगे जा कहारे Virgin Forest Reserve Virgin Island Forest Reserve यह कहा है देखके बता चलेगा क्या है या या नहीं भाई देखने में दो लडगियों को इमजा आता है भाई Thank you Thank you so much Ismail ji को में काफी दिनों से जानता हूं आम लो काफी दिनों से जूड़े हुए तो इंका में देखता हूं जो भी प्रयाज करते हो सफल ही होता है और अम लोग सक्से सीजे भागते है आज आम्रा विशोनी एक्साइड़ तरनाजा में देर अन्वेशन Hindi movie trailer release विशोनी भालो अपना देर निश्चोई खुब खालो लागवे अपनारा शावाई देखूं अर शुट कर शोमाइ अरह शुट कर शोमाई है अर्शोनी एंजयी खोरोछी आमादेर घाच्छी लाई प्लुरो शुट्ता हो Counter-Striis विशोनी उप्रा शुट्व शुट्व खोरोछी आम रहा जुट्व मेरा शुट कर शोमाई है जोसा अठील हे जोफ थी गार शोप्नोत हाके आज के अमा दिर मुनुच्यो वगरे निष्चम ही है जे आज के मुनोच्छों जे आमादेर शॉपनोटा पूर्णो होच्छे आर जोतो ही आमरा आमादेर कास्ट आर क्रूर बैपरे बूली आमादेर जारा कुव आर्टिस्ट तरहा शोत्ती खुब भालो छिलो इवन डिरेक्टर श्माहिल दार अमादेर प्रोड्यूसर बिजय सर शॉब भालो खुब भाल लागलो काच कुरे आशा कोच्छी जे आबार इन फ्यूचर आमरा निश्च्वी आरेक्ता वें शर कोड़ते चुलेची अपना देर भालो खाशा यह भापे चाहिगी? ताथ से, थांक यू सो मच अटा अमादेर प्रतोग भंदी छबी महाशक्ती प्रोडक्शन से अटा अमाँ प्रतोग हंदी छबी एर आगे आमी दुटो बांगला छबी याक्टा वेब स्रीज कोड़े छि अटामाँ प्रतें डेब्यू हंदी सेनेमा खुब शुल्द एक्टा टीम, खुब भालो एक्टा टीम, खुब धारून लोकेशन ये आमाँ शूट कोड़े छिलाम खुब भालो एक्टा टीम केशी आर अचके जे अचके ट्रेलर लांच आचे आशा कोड़ी शौबरी पचन भालो लेगे छे आर आशा कोड़ी छोबीटाव अपना सिनेमाटा अपना खुब भालो लागबे यहन येटा रिलीज होगे लीज कानः में प्लाना आँचे मांचे फिलमा आचे आचे बट सिच्छेन देखिया आमारा ता बोले आँचे आशा कोड़ी आँचे अचे कोड़ी आशा कोड़ी आच गालो लागबे तरह कुब अधने बालो लागबे आमी देबोस्री, आमी कार्की, आमादे नुदुन शोभी आश्चे, अनने शन, आपने अपोस्ट्री देख्वेन, इस शोभी ते काच कोड़ा है, आमादे खुबी भालो लेगे छे, खुबी भालो एक्स्परियेंस, वाने पुरो टिंग्टा आतो एनेजीटिक छिलो, एक् को एदर पुरो मनाचे घुटे गेछी आमादे शुटिंग एक्सपरियेंस को भालो एक्सपरियेंस, वाने शोभाई को भी यंग्जा कोड़े काच कोड़ाइश है, जब बालो डाटिस्स छिले हैं, उनाहरा शुबाई, एक्तो कोड़ाइश हैं, पुनो अटिटियों आध सब के लिए पूरा डेश कर दोलकिकर परी जिए फ़िछ प्राइश के लिए somethin थे रिफीड प्रॉब्र्म होगे पिंगली लोग तो कापी हिंदय फिल्म लेखते ही है और हिंदी लोग तो देखते ही है मुझे नहीं लगजरे कि लाउड़ेश प्रॉब्ल्म होगा ये फिल्म में सब कुछ है, मतलब रोमन्स है, दोस्ती है, शस्पेंस है, क्राइब है, और हॉरर भी है, और हॉरर भी है, तो मतलब ये एक दिम पैकेज है, तो मुझे लगते कि हर तरीके के ओर्डियंस को हर एज के हर चॉइस के लोगों को ये अच्छा लगए है, या, लोके हलो, हाई प्रेंट, हमारा अभी नए पिक्चर आने वाला है, का नाम है अन्वेशन, जिसमें हम लोगों ने मिलके, मिलना सुमन मिलके, इस प्लीम का मीजिक बना है, हमने, तो ये गाना जावेद अली जी ने और अने शा ने काया है, तो अब लोग दिखने में कैसा हुआ ह अच्छा लगेगा, और रोमांटिक काना है, हम लोग तो को सुच किया है, तो क्या बर्में, क्या बोले, पुरा मेरा टीम है, हम तो चैमेरा के उस पर रहने वाले लोग है, मागर जो मेरे गानी के ऊपर जिन्दिन लोगों ने काम किया है, जो भी लोग है, सब को थेंक अछिछा जब दिखेंगे तो अच्छे लगएगा स्माइल जी है अक्षी तो तो इसमाइल जी के बारे में च्छा काम किया स्लिप किया हम्पर इसमाइल जी ने考而且 अछिए जमेदर ने अच्छा काम किए अच्छा काम बनाने की परह सिपंगे तो बहुत अच्छी खराइगा सबको रिक्वेस्ट के आप अच्छे काम दिखने वाले है आगे अफ लोगोग के अच्छ लाइगा सबको तो हो मिले मैं मकमल हुआ शान ही डालव बन गए हो खुदा, हाले दिल मेरा, सुन ले क्या कह रहा, तुझसे हैं ही शुरू, मेरी शाम और सुबाँ तुझो मिला लगे, जैसे कर दुआ, ना, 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 तुझो मिली, मैं मुकम्मल हुआ, बन के तुझ जिन्ग भी, बन गए हो खुदा मैं विजय कानोडिया, इस फिल्म का प्रोडिशर, फिल्म का नाम आप जानते हैं, अनुवेशन, ये फिल्म हम लोगों ने तीन-चार अलग-अलग स्टोरीज के भीतर में, ये मर्डर्न मिस्ट्री के उपर है, तो ये स्टोरी चुनी थी, इस बार जो हिंदी में हमने कारों को लिया गया है, हमने चेस्टा की है, कि आज दर्सक जो चाहते है, उनके भीतर जो एंटर्टेन्मेंट के साथ में एक फिल्म से बंदे रहने की जो उनके जो एक्टिचूड रहती है दर्सकों की, उसको हम लोग पूरा कर सके, पूरी टीम ने बहुत अच्छा काम कि है, पूरी मेहनत की है, और फिल्म हमारे हिसाब से तो अच्छी बनी है, बकि आप लोग जज आप लोग करेंगे साथ, हमें उमीद है कि आपके संतोष के हिसाब से हम इस फिल्म में खरा उतर सके, आप लोग देखिएगा, धन्यवाद, नमस्कार. मैं एकतब अगारिया, हमावन ब्यूटी से, और अनवेशन के लांच पे आई हूँ, इस अल अबाउट ग्लामर, ब्यूटी, और मेरा जुडना तो इनसे बनता ही बनता है, और पूरी टीम ने बहुत अच्छा काम किया है, और आपनी पूरी टीम के साथ जाने वाली हूँ इस मोवी को देखने के लिए, थांक यू